Very warm good evening to all the students in this cold weather. है ना, इतनी ठंडी में एक वार्म वार्म गुड इवनिंग मिल जाए तो सही होगा। तो ठीक है भाई, very good evening to all the students, और उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। ठीक है, तो मिल रहे हैं दो तीन दिन के ब्रेक के बाद आपसे फिर मुलाकात हुई है हमारी। ठीक है, तो अभी इस क्लास में हम करने वाले हैं वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होने वाले हैं इम्पोर्टेंट। ठीक है, तो सेम अपने उसी प्रोसेस को फिर से हम करते हैं कंटिन्यू। ठीक है, तो कर रहे हैं शुरुआत, बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं स्टार्ट। ठीक है, आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है ये आपकी स्क्रीन पर देखिए बच्चे, है ये पहला क्वेश्चन। तो भाई थोड़ी सी कैलकुलेशन भी रहेगी इसमें और कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे भी देखने के मिलेंगे जो शायद अभी तक हमने डिस्कस नहीं किए होंगे। ठीक है, कंसेप्ट भी न्यू रहेगा आपके लिए, लेकिन हाँ अगर आप ज्वाइन रहेंगे तो एक भी ऐसा क्वेश्चन हमारा रिमेनिंग नहीं रह जाएगा जो हम ये कह सकें कि ऐसा कोई क्वेश्चन हमने कभी क्लास में डिस्कस नहीं किया, राइट। तो क्वेश्चन की वही सेम चीजें हैं जो हर बार मैं आपको हर क्लास में बोलती हूँ कि बेटा सबसे पहला हमारा मेन मोटिव होना चाहिए कि क्वेश्चन के स्टेटमेंट को केयरफुली रीड किया जाए। ठीक है, रीड करने के बाद आपको डायरेक्शन सेलेक्ट करनी है कि करना क्या है इसमें। ठीक है, कि हमारे पास गिवन क्या है, क्या डाटा हमें क्वेश्चन में दिया गया और क्या हमें उसमें करना है फाइंड, राइट। तो क्वेश्चन के स्टेटमेंट को अगर हमने ध्यान से पढ़ लिया है तो उसको समझ लिया है तो क्वेश्चन ये लगा लो फोर्टी परसेंट तक वहां क्लियरेंस हो जाता है कि इसमें आगे हमें फर्दर मूव कैसे करना है। Is it clear? तो करते हैं क्वेश्चन स्टार्ट। तो just read the statement of question number one. Statement is this, the product of successor and predecessor of nine hundred ninety nine is. क्या बताना है बच्चे आपको इसमें बताना है, देखो क्या बताना है आपको, जल्दबाजी नहीं करनी है कि हो सकता है नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का सक्सेसर पूछ रहा है, प्रीडिसेसर पूछ रहा है, नहीं, क्वेश्चन को वही तो कह रही हूं मैं आपसे बार बार कि क्वेश्चन के स्टेटमेंट को केयरफुली रीड करना है आपको। वो कह रहा है कि प्रोडक्ट बताओ, किस किस की प्रोडक्ट बताओ, nine hundred ninety nine, nine hundred ninety nine का, नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का जो सक्सेसर होगा और नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का जो प्रीडिसेसर होगा, उन दोनों की प्रोडक्ट जो आएगी, उन दोनों की प्रोडक्ट का आंसर बताना है आपको क्या आएगा। समझ आ रही है बात? क्या नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का सक्सेसर और इसी का प्रीडिसेसर की हमें क्या बतानी है, प्रोडक्ट करके आंसर बताना है। क्लियर?
तो सबसे पहले तो आपको सक्सेसर निकालना है किसका, आपको सक्सेसर निकालना है बच्चे किसका, 999 का। और आई होप आप ये जानते होंगे सक्सेसर का मतलब क्या होता है। सक्सेसर का मतलब होता है इसमें क्या कर देना, प्लस वन ऐड कर देना, है ना, प्लस वन, राइट है। वन क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे, वन को ऐड करना कहलाता है सक्सेसर। और प्रीडिसेसर क्या होता है, उसमें से वन कर देना माइनस या सब्ट्रैक्ट, ठीक है। प्रीडिसेसर क्या होगा बच्चे, इसका प्रीडिसेसर क्या होगा, इसका प्रीडिसेसर होगा ऑफ 999 का प्रीडिसेसर क्या होगा बच्चे, माइनस वन। जब आप इसका प्लस वन करोगे तो आपको यहाँ से क्या मिलने वाला है, 1000 मिलने वाला है, इजी है, ठीक है। इसमें से जब आप माइनस वन करने वाले हो तो आपको यहाँ से मिलने वाला है 998। अब आपको क्वेश्चन में उसने कहा कि जो सक्सेसर आएगा, जो प्रीडिसेसर आएगा, उन दोनों की आपको करनी है मल्टीप्लाई। Is it clear? इन दोनों की आपको करनी है मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई करने में तो मुझे नहीं लगता कोई बच्चा इसमें ये कहेगा कि मुझे अलग से मल्टीप्लाई करना है। पता है जीरो मल्टीप्लाई करना तो कि, कितना इजी होता है कि भाई जितनी भी जीरो है लास्ट में लगा दो। 998 के साथ में आपको क्या अप्लाई कर देना है, जितनी जीरो से आप मल्टीप्लाई कर रहे हो उतनी जीरो आप अप्लाई कर दीजिए वहां पर। समझ आ रही है ये बात आपको? तो 998 के साथ ट्रिपल जीरो मतलब तीन जीरो, 998 के साथ तीन जीरो, कौन से ऑप्शन में, बी ऑप्शन में। बाकी कुछ करना ही नहीं है आपको, ठीक है। कैलकुलेशन स्पीड से तो करना है, लेकिन स्पीड के साथ एक्यूरेसी का बेटा जरूर ध्यान रखना है हमें, राइट। सॉरी, समझ आया? तो इसका सक्सेसर जो था, इसका प्रीडिसेसर जो था, सक्सेसर और प्रीडिसेसर की हमने कर दी है मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करके जो आंसर आया वो है हमारा फाइनल आंसर, और वो आंसर हमारा मैच कहाँ पे कर रहा है, ऑप्शन नंबर बी में, राइट। तो ऑप्शन बी हमारा हो गया correct answer. Is it clear to all the students? ठीक है, समझ आया, क्लियर है सभी को? तो चले मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस। अच्छे से पढ़ना है बच्चे, अच्छे से पढ़ना है, सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं ये। कहते हैं the product of a non zero whole number and its successor is always. क्या बोला उसने? स्टेटमेंट पढ़ना कैसे कि प्रोडक्ट तो करो लेकिन किसकी, नॉन जीरो होल नंबर। क्या ये चीज समझ आ रही है आप लोगों को? कहता है नॉन जीरो होल नंबर। अब बच्चे मुझे ये बताइए, होल नंबर तो शायद सभी जानते हैं, होल नंबर में तो कोई कंफ्यूजन होगा नहीं किसी को, है ना। होल नंबर्स कौन से होते हैं? होल नंबर्स होते हैं zero, one, two, three, four up to infinity, है ना। डॉट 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 लगा के छोड़ दिया, इसका मतलब क्या है कि आगे तक मूव कर रहा है, इसका कोई एंड पॉइंट नहीं है। होती है ना चीजें कि उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, एंड पॉइंट क्या है। अगर इसमें पेन की लेंथ देखो तो देखो इसका इनिशियल पॉइंट ये वाला, फाइनल पॉइंट ये वाला, एक जगह से शुरू हो रहा है दूसरी जगह पे फिनिश हो गया, है ना। तो क्या है ये एक फाइनाइट चीज हो गई आपके पास, है ना, एक फाइनाइट लेंथ हो गई इसकी। लेकिन होल नंबर में क्या है, होल नंबर में जीरो, इनिशियल तो पता है हमें, स्टार्ट तो जीरो से होगा लेकिन खत्म कहाँ होगा वो आपको नहीं पता है इसका एंड पॉइंट। अब क्वेश्चन में तुमसे बोला गया है होल नंबर तो ले लो आप लोग, लेकिन होल नंबर कैसे होल नंबर ले लें? नॉन ज़ीरो। ज़ीरो का मतलब ज़ीरो, नॉन ज़ीरो मतलब जो ज़ीरो ना हो। बात समझ में आ रही है ना? नॉन नेगेटिव, नॉन ज़ीरो, तो इसका मतलब होता है कि ज़ीरो को छोड़ दिया जाए, वहाँ पर ज़ीरो ना शामिल किया जाए, ज़ीरो को इंक्लूड ना किया जाए। समझ रहे हो बात को? तो इसका मतलब है होल नंबर तो आप सारे यूज़ कर सकते हो, बस एक चीज पे रेड साइन है, एक चीज पे रेड साइन है, किस पे? ज़ीरो पे। ये रेड सिंबल लगा दिया, इसका मतलब है यहाँ खतरा है, है ना, डेंजरस, डेंजर का सिंबल होता है ना रेड, तो ये ज़ीरो पे मैंने रेड कर दिया, इसका मतलब है यहाँ क्या है, खतरा है, यहाँ डेंजर है ना, डेंजर जोन है ये। तो डेंजर जोन का मतलब यहाँ पर जो मैं समझाना चाह रही हूँ बच्चे वो यही है कि होल नंबर लेना है लेकिन ज़ीरो को नहीं लेना। बात समझ में आ गई? लेकिन वो इतनी इतनी प्रॉब्लम बढ़ाने से अच्छा वो ये भी तो बोल सकता था ना कि नेचुरल नंबर ले लो। कैसे नंबर ले लो? नेचुरल। नेचुरल में ऑटोमेटिकली ज़ीरो नहीं आता, लेकिन बच्चे उसको आपकी नॉलेज भी चेक करनी थी, है ना, उसको ये भी चेक करना था कि क्या बच्चा नॉन ज़ीरो का मीनिंग समझ भी पा रहा है या नहीं। अब नॉन ज़ीरो होल बोल लो या फिर नेचुरल बोल लो, both things are same, both है ना, दोनों की दोनों क्या है, बोथ आर सेम थिंग्स. लेकिन उसने नहीं किया ऐसा, नेचुरल नंबर लिख देता, बिल्कुल इजी था, नेचुरल नंबर बच्चे समझ भी जाते, लेकिन नेचुरल को एक दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करके तुम्हारे सामने दिखाया गया सिर्फ ये चेक करने के लिए कि आप लोग कितना नॉलेज रखते हो इससे रिलेटेड। क्लियर है? तो नॉन ज़ीरो होल का मतलब हो गया होल नंबर आप सारे ले सकते हैं लेकिन वहाँ पर ज़ीरो को इंक्लूड नहीं करोगे। क्लियर? तो ज़ीरो को छोड़ दो, बाकी जो है वो सारे हम अपने होल नंबर में यूज कर सकते हैं। अब क्या बोला उसने? उसने कहा whole number and its successor, और उसका कोई सक्सेसर, सक्सेसर का मतलब कोई उससे आगे वाला, है ना। अब होल नंबर क्या, अब तुम कहोगे मैडम होल नंबर कौन सा, कोई भी सेलेक्ट कर लो, कोई भी सेलेक्ट कर लो जो आपको मन करे, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप बहुत बड़े पे ना जाओ, कैलकुलेशन ना बढ़ाई जाए, है ना, बेटर रहेगा कि एक छोटी सी कैलकुलेशन पे काम कर लिया जाए। तो स्टार्टिंग में पहले पॉइंट से शुरू करते हैं, पहले नंबर से शुरू करते हैं, वन। वन का सक्सेसर बताओ बच्चे को, कौन होगा? वन का सक्सेसर कौन होता है? टू होगा, है ना। वन में वन ऐड करोगे टू मिल जाएगा। और कह रहा है होल नंबर और उसके सक्सेसर की प्रोडक्ट क्या आएगी, तो देखो वन टू जा टू। अच्छा अगर मैं टू लेती हूँ तो टू का सक्सेसर कौन हुआ? थ्री। टू थ्री जा कितना आया? सिक्स। अगर मैं उठाती हूँ थ्री, अगर थ्री को उठाया तो थ्री का सक्सेसर कौन होगा? फोर। और थ्री और फोर की मल्टीप्लाई क्या आ रही है? ट्वेल्व। अगर मैंने उठाया फोर, फोर का सक्सेसर हुआ फाइव, मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिला बीस।
मिल रहा है ट्वेंटी। मतलब ऐसे ऐसे अगर आप मूव करते जाओगे, मैंने तो दो चार आपको दिखा दिए, बाकी तो आप दो से भी आइडिया लगा सकते हो कि हमें क्या प्रोडक्ट मिल रही है। समझ आ रहा है आपको? तो अब मुझे बताओ टू सिक्स ट्वेल्व ट्वेंटी, क्या ये क्या ये अगर मैं नीचे से चलना शुरू करूं, क्या सारे के सारे तीन से डिविजिबल हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं है। क्या दो से दो तीन से डिवाइड हो जाएगा? Two is divisible by three और नॉट? ऑफ कोर्स नॉट, नहीं हो सकता। इसका मतलब है गलत बात हुई है। तो कहता है कि जो भी रिजल्ट आएगा वो सारे प्राइम नंबर्स होंगे। दो प्राइम, सिक्स बिल्कुल नहीं है, ट्वेल्व नहीं, मतलब प्राइम नंबर कहाँ हुए? नहीं है प्राइम नंबर्स तो। ठीक है, इसका मतलब ये वाली बात भी गलत। कहते हैं सारे ओड नंबर होंगे। अरे भाई सारे कहाँ, इसमें एक भी ओड नहीं है, एक भी ओड नहीं है, सारे के सारे तो ओड कहाँ से आ जाएंगे? ठीक है, तो ओड तो नहीं है। और बाकी आप क्या देख पा रहे हो इसमें, टू सिक्स ट्वेल्व ट्वेंटी कैसे नंबर है, कैसे नंबर्स हैं बच्चे, ये सारे इवन नंबर्स हैं। तो एक बात समझ में आई आपको कि नेचुरल नंबर बोला जाए तो गलत नहीं होगा कि product of natural number and its successor is always an even number. ये बात समझ में आई क्या? क्या बोला गया कि प्रोडक्ट किस किस की प्रोडक्ट, नेचुरल नंबर की और उसके सक्सेसर की। The product of natural number and its successor is always is always an even number. सही है ये बात, क्योंकि उन दोनों के प्रोडक्ट की जाए तो आंसर आपको क्या मिलता है, टू सिक्स ट्वेल्व ट्वेंटी, ये सारे के सारे कैसे नंबर है, ये सारे के सारे हैं हमारे पास इवन नंबर्स। क्लियर हुई ये बात? तो अपना कौन सा आंसर करेक्ट हुआ बच्चे इसमें, इवन नंबर। कौन सा आंसर करेक्ट हुआ, कौन सा ऑप्शन सही है इसमें, ए ऑप्शन करेक्ट हुआ हमारा, दैट इज इवन नंबर। समझ आया? अगर समझ आया तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है आपकी तो अभी आप मेरे साथ शेयर करें कमेंट बॉक्स में, ठीक है। मैं कोशिश करूंगी कि अभी उस चीज का आंसर आपको मिल जाए। क्लियर? सही है ये बात, समझ आ रही है सभी को? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का ये वाला। कहता है whole number is added to 25 and the same number is subtracted from 25, the sum of the resulting number is. क्या बोला उसने कि एक होल नंबर आप कोई भी उठा लीजिए होल नंबर, ठीक है। अब उसने ये तो नहीं कहा ना आपसे कि नॉन जीरो होल नंबर, नहीं कहा ना ये बात, नहीं कहा तो हम जीरो को शामिल कर सकते हैं क्योंकि जीरो पे कोई रिस्ट्रिक्शंस, कोई बाउंडेशन नहीं है। क्लियर? तो कोई भी होल नंबर उठाओ, कहता है उसमें अगर आप 25 ऐड करोगे and the same number is subtracted, और उसी नंबर को सब्ट्रैक्ट किया जाएगा 25 से, सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम, फ्रॉम वाला तुम्हें पता है ना, फ्रॉम वाला जब भी सब्ट्रैक्शन में लिखा जाता है ना कि दिस सब्ट्रैक्ट फ्रॉम दिस, तो फ्रॉम के बाद वाला आगे लिखा जाता है हमेशा, है ना, उसमें से सब्ट्रैक्ट किया जाता है, जानते हो आप। तो कहते हैं तो sum of the resulting number, कह रहा है ऐसा करने के बाद जो आपका आंसर मिलेगा उन दोनों का सम कर दो, उन दोनों का क्या कर दो, सम। सम करने पे जो आंसर आएगा वो बता दो क्या आएगा। तो अब आप लोग बताओ कौन सा होल नंबर उठाया जाए।
अब समझदार जो होगा ना वो क्या उठाएगा बताओ, वो कौन सा होल नंबर उठाएगा? ऑफ कोर्स जीरो उठाएगा। क्यों? क्योंकि जीरो में कैलकुलेशन बहुत इजी हो जाती है ना बच्चे, और होल नंबर एक चीज के लिए वैलिड वो सबके लिए प्रूवन है, एक के लिए वैलिड हो गया तो वो सबके लिए फॉर ऑल है वो तो, क्योंकि उसने कहा है कोई भी एक होल नंबर उठा लीजिए आप, उसने कोई पर्टिकुलर हमसे कोई ना ऐसा नहीं बोला है कि आपको इससे छोटा इससे बड़ा या इसके बीच का फाइंड करना है या नॉन जीरो होना चाहिए, है ना, ऐसा कुछ नहीं कहा। तो कोई भी नॉन होल नंबर उठाओ आप, तो क्यों ना जीरो को ही उठाएं हम, है ना, ताकि इजी रहे हमारे लिए। आप देखो उसने हमने उठा लिया, हमने क्या सेलेक्ट कर लिया, we select, we select a whole number, we select a whole number, हमने एक होल नंबर सेलेक्ट किया, that is कौन सा होल नंबर है वो जीरो, ठीक। अब उसने जैसा बोला उसके अकॉर्डिंग कहते हैं, कहते हैं उस होल नंबर में बोल रहा है 25 को ऐड कर दो, ठीक, और कह रहा है कि दूसरी बात क्या बोल रहा है, 25 में से उसी होल नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दो। फ्रॉम के बाद वाला मैंने तुम्हें बोला कहाँ लिखा जाएगा, आगे लिखा जाएगा, तो 25 में से जीरो को माइनस कर दो और 25 में उस होल नंबर को ऐड कर दो। तो कह रहा है जो दोनों आंसर आएंगे उन दोनों आंसर को कर दो सम, उन दोनों का कर दो सम, तो जो आंसर आए वो बता दो। अब बताओ बच्चों जीरो प्लस ट्वेंटी फाइव कितना हो गया, twenty five, twenty five minus zero कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव। इन दोनों का तुमसे सम करवा रहा है, सम करो, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव कितना आ गया, फिफ्टी। हो गया क्वेश्चन, क्वेश्चन हो गया। तो स्टेटमेंट अगर तुमने पढ़ा, स्टेटमेंट अगर अंडरस्टैंड कर पा रहे हो तो क्वेश्चन तो दो लाइन का भी नहीं है, क्वेश्चन तो ओरली भी हो रहा है तुम्हारा, करने की जरूरत नहीं है। अगर होल नंबर जीरो सेलेक्ट किया, जीरो में ट्वेंटी फाइव ऐड किया, ट्वेंटी फाइव मिला, ट्वेंटी फाइव में से जीरो माइनस किया, ट्वेंटी फाइव मिला। हाँ ये गलती मत कर देना तुम यहाँ पर जीरो माइनस ट्वेंटी फाइव अगर कर दिया, तुम सोचो यहाँ भी जीरो आगे ले रखा है, यहाँ भी जीरो आगे ले लो, गलत हो जाएगा बच्चे, गलत हो जाएगा। और इस वजह से तुम्हारा आंसर आएगा जीरो और तुम जीरो पे टिक करके आ जाओगे और कहोगे कि हो गया मेरा तो सही था, ठीक है। तो ये गड़बड़ नहीं करनी है। तुम्हें पता है फ्रॉम लिखा है, फ्रॉम ट्वेंटी फाइव, फ्रॉम के बाद वाला जो नंबर होता है वो आगे लिखा जाता है, तो ट्वेंटी फाइव को आगे लिखोगे, इसमें से कुछ भी सब्ट्रैक्ट करोगे तो तुम्हारा आंसर। अब किसी बच्चे के माइंड में ये बात भी आ रही होगी कि मैडम जीरो लेके तो कर दिया आपने, लेकिन हम कुछ और लेंगे तो, तो ले लो ना कुछ और, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी, लो कुछ और। मैं तो चाहती हूँ आप लोग कुछ भी ऐसे सोचो, क्या सोचोगे बताओ, पांच ले लिया जाए, फाइव ले लिया जाए। देखो अगर तुम फाइव लेते हो तो क्या बोला उसने, ट्वेंटी फाइव में फाइव ऐड करिए और ट्वेंटी फाइव में से फाइव माइनस करिए, ट्वेंटी फाइव को आगे लिखा जाएगा, ट्वेंटी फाइव प्लस फाइव हो गया थर्टी, ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव कितना हो गया, ट्वेंटी। कहता है जो रिजल्ट आता है उसको ऐड कर दो, थर्टी प्लस ट्वेंटी कितना होता है, फिफ्टी। यहाँ से भी आंसर क्या आ रहा है, फिफ्टी आ रहा है। यहाँ से भी क्या आ रहा था, यहाँ से भी हमारा फिफ्टी आ रहा था। बात समझ में आ रही है? बात अगर आपको समझ में आ रही है तो बताइए बच्चे कौन सा आंसर करेक्ट हो गया अपना। अगर आप लोगों को बात समझ आ रही है तो आपका आंसर कौन सा करेक्ट हुआ बताओ मुझे एक बार, सारे मिलके, सारे मिलके कमेंट में बताइए कौन सा ऑप्शन हुआ इसका करेक्ट। जीरो हुआ क्या? नहीं ना, कौन सा आंसर हुआ फिफ्टी। यहाँ से भी फिफ्टी आ रहा है, यहाँ से फिफ्टी। तुम कुछ और नंबर, अगर आप लोग ना कुछ और होल नंबर सेलेक्ट करोगे कि मैं टू लेता हूँ, थ्री लेता हूँ, हंड्रेड लेता हूँ, मेरे हिसाब से तो आपको इतना बड़ा तो लेना ही नहीं चाहिए। कैलकुलेशन जितना हो सके कोशिश करो कम हो, ताकि हम वहां पर टाइम को भी सेव कर सके, है ना। टाइम को तो बहुत एक मेजर रोल है यहाँ पर, तो उस चीज को तो सेव करना है ना कि बढ़ाना है। वहां पे कैलकुलेशन नहीं देख रहा है कि किस बच्चे ने छोटा नंबर लिया और किसने बड़ा लिया है, वहां पर तो सिर्फ ऑप्शन देखा जा रहा है कि ऑप्शन इज करेक्ट और नॉट, है ना। तो क्यों फालतू में सरदर्दी बढ़ाई जाए, दस ले रहे हैं, हजार ले रहे हैं, एक लाख ले रहे हैं। जीरो लो ना, होल नंबर जीरो है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तो जीरो लेके कैलकुलेशन करेंगे हम इसकी। क्लियर समझ आया? क्लियर है? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, ये कहता है which of the following is not true. तो एक मेरी एक सलाह है तुम्हारे लिए, एक सजेशन है तुम्हारे लिए। क्या सजेशन है वो ये है कि बेटा जब भी आपके पास क्वेश्चन ऐसा आए ना कि which of the following is not true, जब भी बात आए नॉट ट्रू की, तो एक बात सुन लो मेरी, और प्लीज मैं चाहती हूं कि आप उसको अप्लाई भी करो। जब भी नॉट ट्रू की बात आती है ना, तो क्वेश्चन को पढ़ के दो सेकंड के लिए, तीन सेकंड के लिए ना थोड़ा सा ना रुक जाओ, एक बार रुक जाओ। रुकने का मतलब है कि एक बार क्वेश्चन पढ़ने के बाद ये सोचो कि मेरा ऑप्शन कौन कैसा सही होने वाला है। अभी तो बाकी क्वेश्चन में तो ये होता है कि जो भी स्टेटमेंट दी जाती है, जो आंसर सही आ गया, जो सही आंसर आ गया उस पर टिक कर देते हैं हम, ये एक हैबिट बन जाती है हमारी। और जब भी नॉट ट्रू वाले क्वेश्चन आते हैं ना, तो एकदम उल्टा हो जाता है पूरा सीन, पूरा सिनेरियो एकदम पलट जाता है, है ना। अब इसमें आपको गलत चीज ढूंढनी है और गलत चीज तुम्हारा आंसर है इसमें, ठीक। तो ये लाइन ना एक बार माइंड में सेट कर लें सभी, अभी कर लें, अभी के अभी, क्या कि नोट ट्रू वाला जब भी क्वेश्चन आएगा, नोट ट्रू का क्वेश्चन जब भी आएगा तो गलत वाली बात हमारा आंसर होगा। गलत बात या गलत चीज या गलत कुछ भी होगा स्टेटमेंट, गलत वाला ऑप्शन हमारा आंसर होगा। जो चीज यहाँ पर, जो चीज है, जो बात है, जो ऑप्शन है, जो स्टेटमेंट है, ठीक है, जो नंबर्स हैं, जो गलत है ना, जो गलत है वो हमारा आंसर है, है ना। अदरवाइज आदत होती है ये चीज सही है, सही चीज है तो करो टिक, हो गया आंसर, ठीक है, पहले पे करके आ जाओगे, बात खत्म। तो बस जो मैंने तुम्हें बोला है एक बात कि नोट ट्रू वाले में, नोट ट्रू वाले में आप दो सेकंड के लिए टाइम दो और माइंड को बोलो कि जो चीज गलत है वो हमारा आंसर है, जो चीज गलत है वो हमारा आंसर है। क्लियर हुआ? ठीक है, चलो जी, अब आपको वो ऑप्शन देखना है जो गलत बात कह रहा है या फिर जो ऑप्शन गलत है। ए ऑप्शन गलत है क्या? नहीं जी, बिल्कुल गलत नहीं है। इसको सोल्व कर लो, इसको सोल्व कर लो, आंसर तो सेम आना है, लेकिन सोल्व नहीं करेंगे हम। क्यों करेंगे सोल्व? समझ रहे हो? यहाँ पर हमारी कोई कैलकुलेशन चेक नहीं कर रहा है, ठीक है, कि हमारा कोई देख रहा है इसने कैलकुलेशन की कि नहीं की है। लेकिन आपको ये सीधा सीधा आइडिया नहीं लग रहा है, यहाँ भी सेवन एट नाइन, यहाँ भी सेवन एट नाइन, अब प्लस में तो आगे पीछे कर लो, तीन और दो भी पांच होने हैं और दो और तीन भी पांच होने हैं, चाहे दो को आगे रख लो चाहे तीन को आगे रख लो, आंसर तो पांच ही आना है ना बच्चे हर हाल में। तो कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट ना करे कोई भी बच्चा कि सेवन में एट ऐड कर रहे हैं, फिर उसके बाद नाइन ऐड कर रहे हैं, फिर देखा लेफ्ट साइड इतना आया राइट साइड इतना आया, हाँ ये तो ट्रू है। नहीं करनी इतनी कैलकुलेशन, इतना तो तुम समझदार हो ना, इतना क्या तुम बहुत समझदार हो <laughs> है ना। तो ये क्या है, ये तो सही बात है, ये चीज सही है, मैं सही पे टिक लगा रही हूँ जो बात ठीक है। अब दूसरी बात क्या है, बी प्रोडक्ट बताओ, क्या प्रोडक्ट में अगर नंबरों को आपने आगे पीछे कर दिया, अगर उनको क्या कर दिया आपने इंटरचेंज कर दिया, टू थ्री जा कितना होता है बताओ, टू थ्री जा सिक्स होता है, थ्री टू जा, थ्री टू जा भी सिक्स होता है। तो एडिशन और मल्टीप्लाई में एक अच्छी बात है कि आप नंबर्स को आगे पीछे कर दो, आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आंसर शुड बी सेम, ठीक है, आंसर क्या आएगा, सेम आएगा। तो इसका मतलब है बी वाली बात भी सही है, बी वाली बात भी सही है। अब बात आती है सी की बात। सी में कहता है पहले सेवन और एट को प्लस करो, फिर नाइन उसमें मल्टीप्लाई करो। यहाँ कहता है सेवन में एट ऐड करो, फिर सेवन में नाइन ऐड करो और फिर दोनों के मल्टीप्लाई करो। बहुत अजीब सी बात कह रहा है ये हमसे, लेकिन इसको छोड़ के एक बार इससे पूछ लेते हैं, भाई आप क्या कहते हो। दो चीजें तो श्योर हो गई, वो दोनों चीजें सही हैं, एक चीज और सही मिल जाए तो बची हुई बात गलत रहेगी और गलत चीज ही हमारा आंसर है। तो डी ऑप्शन में हमने देखा सेवन की मल्टीप्लाई एट प्लस नाइन के साथ, फिर कहते हैं seven multiply eight plus seven multiply by, ये बात सही है। इस प्रॉपर्टी का बच्चे अगर आप नाम जानते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में इस प्रॉपर्टी का नाम बताना, ये कौन सी प्रॉपर्टी है, ठीक है। अगर आप लोग इस प्रॉपर्टी का नाम जानते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में इस प्रॉपर्टी का नाम बताना कि which one property is used in this option D, ठीक है, बताना जरूर मुझे ये बात। और अगर नहीं बता सकते हो तो मैं बता देती हूँ फिर, इस प्रॉपर्टी का नाम है क्या, associative property, sorry distributive property. नहीं पढ़ा था तुमने एसोसिएटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, इनवर्स, है ना, ये सारी प्रॉपर्टी आपने पढ़ी होगी। एक वो थी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ये सारी है आपके पास, उन्हीं में से है ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। क्या बोलती थी, याद है आप लोगों को ये Distributive प्रॉपर्टी? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होती थी मल्टीप्लीकेशन ओवर एडिशन, और दूसरा होता था एडिशन ओवर मल्टीप्लीकेशन। दोनों में आंसर सेम आएगा। अभी के लिए अगर किसी को डाउट है तो मैं एक बार के लिए दिखा देती हूँ छोटे नंबर पर। एक ही अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ टू प्लस थ्री के साथ, ठीक है, अगर इसका मैं कहूँ आपका अब वन को पहले टू से मल्टीप्लाई करो, बीच में प्लस का साइन है तो प्लस का साइन ही रहने दो, और वन के थ्री के साथ मल्टीप्लाई करो। इसका मतलब होता है कि ये मल्टीप्लीकेशन डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ओवर एडिशन। एडिशन के ऊपर देखो कैसे, वन पहले टू से मल्टीप्लाई हुआ तो कितना आया, टू वन जा टू, फिर प्लस का साइन है तो प्लस ही रहेगा, वन को थ्री से मल्टीप्लाई करो। ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है, distributive property of multiplication over addition. Clear? अब दोनों में आंसर सेम आएगा मेरे हिसाब से, तो आप लोगों को पूछने की जरूरत नहीं है, फिर भी मैं एक बार करके दिखा दे रही हूँ, देख लीजिए एक बार। वन मल्टीप्लाई टू प्लस थ्री कितना हो गया बेटा, फाइव हो गया, ठीक है। तो यहाँ से मिल रहा है पांच, यहाँ से बताइए कितना मिल रहा है, टू वन जा टू, वन थ्री जा थ्री, टू प्लस थ्री कितना होता है फाइव। यहाँ से भी फाइव मिल रहा है, यहाँ से भी फाइव मिल रहा है। इसका मतलब है left hand side equals to right hand side. इसका मतलब है ये बात लिख लो या ये बात लिख लो, मीनिंग तो एक ही है, कुछ भी बोलो बात एक ही है। तो इसका मतलब डी वाली बात भी सही है, ए बी और डी बात सही है, लेकिन सही चीजें मेरा आंसर नहीं है। मेरा आंसर क्या है, गलत बात। तो गलत बात कौन सी हुई, गलत बात हुई सी वाली। अब सी गलत है तो गलत चीज ही मेरा आंसर है। ये मैंने शुरू में आपसे बोला कि नोट ट्रू वाले क्वेश्चन में गलत वाला ऑप्शन हमारा आंसर होगा, गलत वाला ऑप्शन हमारा आंसर होगा, ठीक। अब इसमें तुम कैलकुलेशन नहीं करोगे कि करके देखते हैं मैडम लेफ्ट और राइट इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा है, नहीं करनी है टाइम की वेस्टेज बच्चे, टाइम की वेस्टेज नहीं करनी है और हम नहीं करेंगे, ठीक। जब आपको श्योर हो गया कि ये चीज सही है, ये सही है, ये सही है, तो बची हुई बात ऑब्वियसली गलत है, ठीक है। अब टाइम नहीं है कि करके देखे, वेरीफाई करो, प्रूव करो, इन चीजों के कोई मार्क्स नहीं मिल रहे हैं तुम्हें, ठीक है। अभी कर सकते हो, अगर तुम्हें अब डाउट लगे तो अब बैठ के तुम अभी घर पे कर सकते हो कि ये चीज गलत क्यों है या कैसे है, ठीक है, क्योंकि ये कोई प्रॉपर्टी है ही नहीं ऐसे अप्लाई हो कोई, ठीक। बाकी आप कैलकुलेशन करेंगे तो लेफ्ट कुछ और आएगा, राइट में कुछ और आएगा, बोथ आर नॉट सेम, ठीक। और गलत चीज हमारा आंसर थी, इसलिए अपना आंसर कौन सा हुआ बच्चे, सी ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए next is this, next question is this. ये अच्छा क्वेश्चन है, ये बढ़िया क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है, जिसको बोलते हैं इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, है ना। तो बताइए एक बार। By using dot pattern, dot pattern use करना है आपको। डॉट पैटर्न का मतलब है ऐसे डॉट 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 लगा के, ऐसे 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 ऐसे, ठीक। Which of the following number can be arranged, कह रहे हैं इनमें से कौन से नंबर को अरेंज किया जा सकता है in all the three ways, तीन वेज के अंदर, नेमली जिनका नाम है क्या, a line, a triangle and a rectangle. क्या बोला कि dot pattern, dot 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 को यूज करने के बाद क्या आप कितने डॉट चाहिए आपको, कितने डॉट की आपको रिक्वायरमेंट होने वाली है कि आप <coughs> सॉरी कि आप ये तीन स्ट्रक्चर बना पाए। कौन कौन सी तीन स्ट्रक्चर, लाइन, ट्रायंगल, रेक्टेंगल। अब जैसे कि, अ, मैं एक, अ, प्रैक्टिकल एग्जांपल बताऊं, आपके पास मान लो बॉल्स हैं स्मॉल स्मॉल साइज की या कैसे भी। अब आप बताओ आपको कितनी बॉल्स की नीड पड़ने वाली है कि आप एक ट्रायंगल भी बना दो, आप उन्हीं बॉल से एक लाइन भी बना दो, उन्हीं बॉल से आप एक रेक्टेंगल भी बना दो। तो आप बॉल्स लेके बैठो, एक बार 9 बॉल्स लो, एक बार 10 लो, 11 लो, 12 लो, फिर देखो कि क्या 9 बॉल लेने के बाद आप तीनों के तीनों स्ट्रक्चर बना पा रहे हो। अगर आप 10 बॉल ले रहे हो तो बना पा रहे हो क्या, 11 ले रहे हो, 12 ले रहे हो, कितनी बॉल लेने पे आप इन तीनों स्ट्रक्चर को बना पा रहे हो, ठीक है। जिन, जितनी बॉल लेने से आप बना पा रहे हो वही आपका आंसर होने वाला है। तो ये एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन है जो आप करके मुझे बताओगे, ठीक है। बताने को थ्योरेटिकल मैं अभी आपको बता दूँगी, ठीक है, लेकिन क्या होगा कि अभी आपसे ये बना रहा है, कल को कोई और फिगर बनवाएगा तुमसे, उस फिगर में डिफरेंट होगा नाम, ठीक है। तो आप प्रैक्टिकली अब बॉल्स की जगह आप कुछ और भी यूज कर सकते हैं, आप पेपर बॉल्स बना लो, है ना। अगर मान लो आप चाहते हो मैडम इतने बॉल्स तो हमारे पास नहीं है, तो क्या करो, पेपर्स तो होंगे तुम्हारे पास, रफ पेपर्स हैं जिन पे यूज नहीं कर रहे हो आप, फिल हो चुके, एक पेपर की 2 बॉल्स बना लो ऐसे छोटे छोटे यूँ फोल्ड करके उनको, ठीक है, बन गई। कितनी बॉल्स बना ली आपने, बना ली ट्वेल्व, ट्वेल्व बना लो टोटल। अब एक बार 9 ले लो, एक बार 10 ले लो, एक बार 11 ले लो और एक बार 12 ले लो। अब चारों केस में से आप लोग मुझे बताओ कि आपने कितनी बॉल्स लेने पर आप तीनों फिगर्स बना पाए। ये क्वेश्चन रहेगा आपके लिए as a homework. Next class शुरू होने से पहले आप लोग मुझे याद दिलवाना, मैं भी कोशिश करूँगी कि याद रखूँ इस चीज को, कि आप मुझे बताना कि कितनी बॉल्स लेने पर आप लोग तीनों स्ट्रक्चर बना पाए हो, ठीक है। करेंगे आप ये काम, ठीक है, बहुत बड़ा काम नहीं है, लेकिन I think आप कर पाओगे तो लॉन्ग टाइम तक याद रहेगी आपको ये चीज, ठीक है। तो नाइन्स बॉल, देखो लाइन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, लाइन जब बनाओगे, लाइन बनाने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, इसमें तो चाहे तुम 2 बॉल ले रहे हो ना, 2 बॉल्स में भी लाइन तो बन जाएगी। तो अगर मैंने यहाँ पर जितनी भी बॉल्स ली है ऐसे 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 रखा उनको लाइन्स में, लाइन तो बन जाएगी।
लेकिन प्रॉब्लम किसमें आने वाली है? ट्रायंगल में। ट्रायंगल्स अगर आप ले रहे हो इस केस में तो ट्रायंगल में बताओ कितनी बॉल्स की नीड पड़ने वाली है। आप ऐसे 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 रख रहे हो तो कितने बॉल्स अगर आप ऐसे रखोगे तो ये एक ट्रायंगुलर शेप बन जाएगा। कौन सी शेप बन जाएगा? ट्रायंगुलर शेप, ठीक है, ऐसे करके तो कितनी बॉल्स की जरूरत पड़ी आपको ये ट्रायंगुलर शेप बनाने के लिए, आपको ये देखना है। फिर रेक्टेंगल, रेक्टेंगल किस शेप का होता है? इस शेप का होता है। रेक्टेंगल में कितनी बॉल्स की नीड होने वाली है ये देखना है आपको। तो कितने डॉट्स की या कितने बॉल्स की जरूरत पड़ने वाली है इन तीनों लाइंस के, इन तीनों फिगर्स को बनाने के अंदर, ठीक है, इन तीनों को बनाने में कितने की नीड पड़ने वाली है आप लोग मुझे बताओगे, ठीक है। छोड़ दिया जाए, मैं इसका आंसर अभी डिस्कस नहीं कर रही हूँ आप लोगों के साथ, ठीक है। अगर आपसे होता है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में जरूर बताऊंगी मैं आपको। क्लियर है ये बात? वैसे तुम्हें आइडिया लग भी गया होगा कि जब मैंने ट्रायंगल बनाया तो कितने डॉट लगाए थे, जितने डॉट लगाए वहां से आपको आइडिया लग जा रहा है कि कितनों की नीड से हम ट्रायंगल बना पा रहे हैं ना। देखा होगा तो जरूर तुमने देख लिया होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, उसको फिर करेंगे डिस्कस। कहता है which of the following statement is not true. इसमें से आपको वही सेम मैंने कहा बच्चे, जब भी क्वेश्चन आता है नॉट ट्रू का कि ये बात सही नहीं है, तो आपको क्या सोचना है, दो सेकंड के लिए रुक के अपने माइंड को बोलना है कि जो चीज गलत है वो मेरा आंसर होगा, जो चीज गलत है वो मेरा आंसर होगा, ये आपको अपने आप को बोलनी है ये वाली बात, ठीक। बताओ, कहता है both addition and multiplication are associative for whole numbers. जी बिल्कुल सही बात कह रहा है ये तो, अभी अभी प्रॉपर्टी डिस्कस कर रही थी ना मैं आप लोगों के साथ, associative property, distributive property, commutative property, identity, inverse, ये सारा कुछ। तो क्या अभी अभी तो हमने बात की कि एडिशन में और मल्टीप्लीकेशन में, एडिशन हो या मल्टीप्लीकेशन हो वो क्या होते हैं, एसोसिएट हो जाते हैं, आगे पीछे, पीछे वाला आगे लिखो, ऐसे करने से, और मतलब पहले किसी दो की पेयरिंग बन रही है फिर किसी दो की पेयरिंग बन रही है, तो इससे रिजल्ट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। इसका मतलब होता है कि वो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करते हैं। इसका मतलब हुआ कि एडिशन और मल्टीप्लीकेशन दोनों ही एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करते हैं। तो ये बात हो गई सही, और सही बात हमारा आंसर नहीं है, ठीक है। खुश मत होना कि पहली बात सही है आंसर हो गया, नहीं, जो बात सही है वो हमारा आंसर नहीं है। नॉट ट्रू वाले क्वेश्चन में गलत बात ढूंढनी है हमें, गलत चीज कौन सी है वो देखना है हमें। कहते हैं zero is the identity for multiplication of whole number. अच्छा भाई, इसको सर्कल लगा के छोड़ दो, इसको मैं बाद में जस्टिफाई कर रही हूँ, अभी पहले और इनसे पूछ लेते तुम क्या कह रहे हो। ये कह रहा है addition and multiplication both are commutative for whole numbers. कहता है एडिशन और मल्टीप्लीकेशन दोनों के दोनों ही कॉम्यूटेटिव है फॉर होल नंबर्स के लिए। कॉम्यूटेटिव का मतलब वही चीजों जगह चेंज कर देना, पहले नंबर का दूसरे पे आ गया, दूसरा नंबर वाला पहले पे चला गया। इस केस में एडिशन पे और मल्टीप्लीकेशन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। टू प्लस थ्री कर लो या थ्री प्लस टू कर लो, सेम फाइव आना।
मल्टीप्लाई में टू थ्री कर लो या थ्री टू कर लो, आंसर सिक्स ही आना, ये बात भी सही है। डी कहता है मल्टीप्लीकेशन इज डिस्ट्रीब्यूटिव और एडिशन फॉर होल नंबर, ये वाली बात है ऑप्शन नंबर डी जो अभी अभी मैंने आपसे डिस्कस किया था पिछले से पिछले क्वेश्चन में, ठीक है। जो था डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी वो था मल्टीप्लीकेशन ओवर एडिशन, और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव है over addition, multiplication over addition same, तो ये बात भी सही है। होल नंबर इसको होल्ड करते हैं, ये बात सही थी आप लोगों की, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये करेक्ट ही है। तो आपका ए, ए वाला ऑप्शन, ए बा, ए में जो बात कह रहा है वो ठीक है, सी भी ठीक है, डी भी ठीक है। अब जो बच गया वो गलत है, और जो बच गया कौन सा बच गया, बी बच गया, ठीक है, और बी बात गलत है, जो बात गलत है वो मेरा आंसर है, तो इसका मतलब बी हो गया मेरा आंसर। अभी मैं इसका जस्टिफिकेशन आप लोगों को दे रही हूं, लेकिन आपको ये जस्टिफाई करने की नीड है नहीं, ठीक है। अगर आप जान गए ना कि ये चीज गलत है, गलत तुम्हारा आंसर है, लेकिन अभी के लिए मैं बता देती हूँ कि ये गलत क्यों है। कहता है zero is the identity for multiplication of whole number. देखो आइडेंटिटी क्या होती है, आइडेंटिटी होती है आपकी अपनी खुद की पहचान होती है ना, ये आई कार्ड होता है, आई कार्ड पे आपका नाम लिखा होता है, राइट। तो ये आइडेंटिटी होती है, सबका आई कार्ड पे किसी का नाम है, राहुल है, रोहित है, पूनम है, प्रिया है, ऐसे करके। मेरा आई कार्ड है, मेरे आई कार्ड पे मेरा नाम लिखा होगा, है ना। क्या नाम है मेरा जानते हैं आप? बताना मुझे कमेंट बॉक्स में क्या नाम है, है ना। जानते हैं तो, नहीं जानते तो पूछ लेने, वहां पे बताऊंगी मैं आपको। तो भाई आइडेंटिटी की बात हो रही थी ना, जीरो आइडेंटिटी किस केस में होता है? देखो आइडेंटिटी का मतलब होता है कि जो नंबर है वो अपनी पहचान ना खोए, ठीक है। एडिशन के केस में अब मुझे बताओ, मैंने लिखा यहाँ पर सिक्स, अब सिक्स में मैं क्या ऐड करूं कि सिक्स का सिक्स ही रह जाए, ये अपनी पहचान ना खोए। आइडेंटिटी का मतलब है इसकी पहचान, इसकी पहचान बरकरार रहेगी कब, जब मैं इसमें क्या ऐड करूंगी बच्चे, जीरो। जब आप जीरो ऐड करोगे तो सिक्स का सिक्स ही रह गया, चेंज तो नहीं हुआ। लेकिन क्या मैं सिक्स को अगर जीरो से मल्टीप्लाई करूं, क्या सिक्स का सिक्स रह जाएगा? इस केस में क्या आएगा, जीरो आएगा। पहले था सिक्स, अब आ गया जीरो, ये तो प्रॉब्लम हो गई। इसका मतलब इसने अपने आइडेंटिटी को कर दिया चेंज, समझ आ रहा है? तो मल्टीप्लीकेशन के केस में जीरो आइडेंटिटी नहीं हो सकता। अब आप मुझे बताओ सिक्स का सिक्स कब रहेगा, अगर मैं इसको किससे मल्टीप्लाई करूं? तो आप कहोगे मैडम वन से कर दो। सिक्स को अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स वन जा सिक्स, पहले भी सिक्स था, मल्टीप्लाई करने के बाद भी सिक्स रहा। इसका मतलब है एडिशन के केस में आइडेंटिटी होती है जीरो और मल्टीप्लीकेशन के केस में आइडेंटिटी होती है वन। एडिशन के केस में आइडेंटिटी होती है जीरो, मल्टीप्लीकेशन के केस में आइडेंटिटी होती है वन। लेकिन वो तुमसे कह रहा है zero is the identity for multiplication. Multiplication में जीरो आइडेंटिटी होती है? नहीं होती भाई, ये देखा हमने, आइडेंटिटी चेंज हो गई, पहले छह था, जीरो से मल्टीप्लाई होके सारा जीरो बन गया, तो इसका मतलब ये बात गलत है। इस जीरो की जगह अगर वो वन लिख देता ना, ये कहता One is the identity in multiplication, ये बात सही थी, है ना। तो इसका मतलब है जो बात गलत है वो मेरा आंसर है, तो गलत बात है ऑप्शन नंबर बी, तो बी हो गया मेरा आंसर। ठीक है, तो बच्चे आज की क्लास के लिए रहेंगे हमारे लिए इतने ही क्वेश्चंस हैं आज की क्लास के लिए, बाकी के क्वेश्चन करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस। और एक क्वेश्चन जो डॉट पैटर्न वाला है वो आप मुझे बताएंगे प्रैक्टिकली करके कि किस केस में आप तीनों फिगर बना पाए हैं। ठीक है, बाकी कोई और आपके कोई पर्सनल डाउट है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ, कोशिश रहेगी कि जल्दी से जल्दी आपको वो आंसर प्रोवाइड किया जा सके। ठीक है बेटा, तो आज की क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।